293 रन भारत को बनाने हैं इस मैच को जीतने के लिए। अगर भारत पहला मैच जीतता है तो फिर दौरे की शुरुआत जीत के साथ होगी। न्यूजीलैंड के पास भी चेतन जी मौका रहेगा, क्योंकि न्यूजीलैंड जैसी कंडीशंस में कई बार तो बहुत रन बन जाते हैं, छोटे मैदान हैं, लेकिन कई बार अगर कंडीशंस ऐसी हो जाएं जो तेज गेंदबाजों को मदद दें तो फिर 293 रन पहाड़ भी बन सकते हैं।
ये जो है एक बहुत जो अहम बात है कि आपको अच्छी शुरुआत करनी पड़ेगी और ख़ास करके रोहित शर्मा और शिखर धवन ये कुछ दिनों से जो है खास करके साउथ अफ्रीका में लंबी पारी लोग नहीं खेल पाए हैं, दोनों नहीं खेल पाए हैं और अच्छी शुरुआत भी नहीं दे पाए हैं। तो एक नींव अच्छी रखना बहुत ही ज़रूरी है और आज कम से कम ओपनिंग की एक साझेदारी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 293 का जो लक्ष्य होता है ये बड़ा लक्ष्य होता है, लंबा लक्ष्य होता है और दबाव भी होता है, टीम के ऊपर दबाव होता है और हर ओवर में आपको run बनाना है, जो Run rate है वो रन बनाते चले जाना है, क्योंकि यदि 2 ओवर या 3 ओवर आपके रन नहीं बनते हैं तो फिर batsman के ऊपर प्रेशर आना शुरू हो जाता है।
For a seam bowler. Nicked and gone. Good catch, Ravi Ashwin. Flew very
तो इसीलिए शुरुआत अच्छा करना बहुत ही ज़रूरी है और ख़ासकर शुरू में जो आउट हो जा रहे हैं हमारे 2 आउट बहुत जल्दी हो जाते हैं, तो अच्छी शुरुआत करना बहुत ज़रूरी है।
and chipped it straight to the man. Width and Shami has got him.
शुरू में कम से कम पहले 10 ओवर जो है विकेट बचा कर रखना है, जैसे कि New Zealand ने किया, उनके 2 आउट जल्दी हो गए लेकिन फिर उन्होंने जो है ताबड़तोड़ Batting नहीं की और Taylor ने और विलियमसन ने उन्होंने पारी को संभाला और फिर संभालते संभालते उनके जो नीचे के batsman आए वो उन्होंने ताबड़तोड़ batting करी और 292 तक उनको पहुंचा दिया।
That's his third one in the innings. And a crucial. Oh, great catch. That is phenomenal piece of work. Up, over, and is away. It wasn't perfectly timed, but well.
Mohammad Shami को 4 विकेट मिले हैं और मोहम्मद शमी लगातार भारत के सबसे इफेक्टिव तेज गेंदबाज बनते जा रहे हैं।
Look at that. The length is just right.
वनडे cricket हो, test cricket हो, विकेटें लेते हैं।
Doesn't have the pace. He's got to either bowl the Yorker or...
सबसे बड़ी बात है कि आप जैसे चेतन जी ने कहा शुरू में विकेट दे देते हैं अपनी टीम को तो फिर बाकी गेंदबाजों को थोड़ी आसानी होती है।
And Anderson clubs it way over mid-wicket.
4 विकेट मिले हैं मोहम्मद शमी को, लेकिन हैरानी इस बात को लेकर हुई कि उनके ओवर 10 पूरे नहीं हुए।
Oh, that stays that.
9 over में 55 रन उन्होंने खाए, हालांकि एक ओवर में 19 रन पिट गए थे।
Bowling.
उसके अलावा Mohammad Shami ने शानदार गेंदबाजी की।
Knocked over the off stump. For a seam bowler.
Bhubaneswar ने भी
Nicked and gone. Good catch, Ravi Ashwin.
38 run दिए हैं, सिर्फ एक विकेट लिया 10 ओवर में। लेकिन Ishant Sharma 9 over 72 run, 1 wicket.
Flew very... And chipped it straight to the man.
Jadeja की भी आज धुलाई हुई, 9 ओवर 61 रन। अश्विन को 10 over में 52 रन बने और विराट कोहली ने भी 3 ओवर किए हैं, 13 run उन्होंने दिए।
Width and Shami has got him. That's his third one in the innings. And a crucial... Oh, great catch.
लक्ष्य बहुत बड़ा नहीं है,
That is a phenomenal piece of work.
लेकिन सलामी बल्लेबाजों पर बहुत कुछ निर्भर करेगा।
Bowling.
शिखर धवन, रोहित Sharma, Virat Kohli ने पिछले साल रन बनाए, One day cricket में भारत जीतता रहा,
Knocked over the off stump. For a seam bowler. Nicked and gone. Good catch, Ravi Ashwin.
काबिलियत भी है। लेकिन न्यूजीलैंड में जैसे हमने पहली पारी में देखा चेतन जी, सफेद गेंद हिल रहा है।
Flew very...